इस वर का बहुत बहुत सुक्र है, थैंक्स टू लॉकडाउन, जन्ता कर्फियू की हम लोग सेफ हैं, सुरक्षित हैं, जाने जा रही हैं, लेकिन बहुत बहुत कम अगर हमने इस बिप्रित परिस्थितियों का मुकाबला बिल्कुल धहरिये से किया, तो हमारा कुछ नहीं बिगरेगा, चुकि इतिहास गवा है, ऐसी चीजों ने ऐसा मौत का तांडव खेला, कि दुनिया की आधी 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 आवादी, माप कीज़ेगा, कई कई महादेश क आधी आवादी को ऐसे तांडवों ने निगल लिया, अब ही क्या है कि आवेरनेस की वज़े से, मीडिया की वज़े से, मैं कई बार मीडिया से मेरी शकायत रहती है, और मैं इन्हें बहुत ज़ला कोशता हूँ, अपने स्टुएंट से, बच्चों से भी बताता हूँ, कि म बीडिया पे 100% बिलीब नहीं करो, लेकिन इस वक्त मैं बीडिया पे आप लोगों से कहना चाहूँगा कि इस केस में प्लीज आप बिलीब कीजिए, सरकार को, जो कुछ भी सरकार हिदायत दे रही है, उसको फालो कीजिए, मैंने भी कुछ गल्तियां करी है, जैसे कल मैं अ पहिस करके रखता है, मुझे लगा अकेले जाओंगा तेजी चीजें हो सकती है, चुकि मैंने किसे के टच में, किसे का कोई सहारा नहीं लिया था, अच्छा, दोस्तों मैंने कहा, इसलिए ये चीज़ की आधी आवादी हमारी और पुरी दुनिया की खतम हो जाती, इतना ज जाता है कि अमेरिका से इसकी सुरुआत हुई थी, लेकिन कहीं से भी हुई, अमेरिका से हुई हो या चाइना से हुई हो, इसने पांच करोर लोगों की जाने ली थी, जी हां, पहुने दो करोर लोगों की जाने सिर्फ हिंदुस्तान से गई थी, और बताय जाता है कि आनाज उबजे नहीं थे बुसलधार आकारण वारिस की बज़े से और वहां बहुत ज़ादा आनाज की किल्ड थी तो जो जहाज चाइना बताया जाता है ऐसा कि गई थी जो जहाज गया था चाइना सामान को लाने के लिए तो लोग इनजार में थे और जब जहाज के पास ग लोगों में awareness नहीं था thanks to media and the technology and the today's modern world की हम लोगों के पास awareness है awareness नहोने की वैसे लोगों ने टच किया जाके दफनाया सब को फैल गया और धीरे धीरे पुरे यॉरॉप में इस महामारी ने अपने कबजे में इस महामारी ने ले लिया उस वक्त पुलिस को भी प्लेग हो गय कि 50% आवादी को अपने कबजे में ले लिया और लोग मर गए कुछ सोर्स ये भी बताते हैं कि 70% यॉरॉप की आवादी खतम हो गई दोस्तों उसके बाद हम बात करते हैं 1918 अभी अभी आपको बताया कि 1940 में जब कॉलेरा यानि की हैजा आया था गंदे पानी और खराब ख आने जाती है हम लोगों को पता कम चलता है चुकि ये चीज नियूज में नहीं आता है 1995 में प्लेग वही जो चौदवी सताब्दी में यॉरॉप में जिसने कहर बर पाए था सूरत पे सूरत चुकी एक इंटरनेशनल प्लेस है वहाँ समंदर के जरीए आया होगा ट्रेट क को खाली करके चले गए यूपी बिहार के जो लोग वहां काम करते थे जब वहां से घर भाग अपने घर आये तो घर में फैलाना शुरू किया और पूरे गाउं के गाउं साफ होने लगे थे इस वक्त भी लोग गलतियां कर रहे हैं बागे जारे हैं अपने गाउं सहर को ज क्या होगा एक दो दिन अगर हम खाना नहीं खाएंगे चीचक ने भी यही आतंग याने कि छोटी माता बरी माता है स्मॉल पॉक्स शिकेंड पॉक्स ने फैला था जिसका अभी तक कोई टीका नहीं छेसा दिन अकेले रहे है परहेज करे खाना मेंटेन करे तो आप बिलकु लेकिन हमारे लिए यंग लोगों के लिए ये कोई नुकसान का रिजन है बाब जुद इसके हमें रिस्क नहीं लेना चाहिए जबरदस्ती नहीं करना चाहिए घर में रहे ये सेफ है लॉक्डाउन अगर है हमारे फाइदे के लिए कुछ लोग किसान नेता और धार्मिक ल लेंगें जमीन खर देंगें बनाएंगें अगर जान ही बचेगा तो क्या करोगे ये एक ऐसी चीज है जिसको हम देख नहीं सकते हैं और मौथ हमारे सामने हैं हमारे सामने का मतलब कब किसको कैसे हो जाएं कोछी चीजें जो हम पलकुल परहिस कर रहें जिसे हाथ नही Worई ऐसी चीज़ों को लोगों के पास और अगर आपने रुमाल भी बंधा तो एक बार बंधने के बाद उसे पानी में डाल दीजे ताकि जब वो दुबारा साफ हो जाए तब ही आप उसको पहन सके जो मास्क आप उसको आप अलग रख दे उस मास्क को दुबारा मत टच करें ध्यान रखे खासत और से इन चीज़ों का कुछ नहीं होगा लॉक्टाउन और जनता कर्फ्यू का स्वागत करें उमीद है कि कहीं कुछ भी नहीं होगा अवेर्नेस की बज़े से थैंक्स तो गॉड थैंक्स तो मीडिया थैंक्स तो टेक्नलोजी और इन लास्ट वेरी वेरी थैंक्यू तो गॉट्ट अप प्लस पुलिस डॉक्टर्स लिवर्स दूदवाला पाने वाले जिदने भी लोग इस वक्त काम कर रहें उन सब को बहु उस फैक्टरीज बंध हो गए वो बहुत लंबा संगर सला था ये तो मुझे लगता है कि 10 दिन के बाद हम ठीक कर लेंगे और हाँ ये कुछ महिनों तक परिशान जरूर करेगा लेकि 10 दिन के बाद ये कंट्रोल हो जाएगा बिल्कुल धहरी रखिए सब कुछ ठीक हो गर पे रही है हिपाजत से रही है कोशिस करता हूँ कि घर से वीडियो बना बना के अपलोड करूँ आप उसी से देखिए पढ़िए सीखिए और आगे बढ़िए फिर मिलेंगे आपसे बहुत जल्दी आपका समय सुब हो जय हिंद जय भारत